Xiaomi ने भारत में Redmi Note 10T 5G को 20 जून 21 को लॉन्च किया था। इस फ़ोन की स्टार्टिंग प्राइस 13,999 रुपीज़ रखी गई है, जबकि Xiaomi का ही POCO m3 Pro 5G को जून के सेकंड वीक में भारत में लॉन्च किया गया था, जिसकी स्टार्टिंग प्राइस भी 13,999 रुपीज़ रखी गई है। दोनों का ही Redmi और Poco का यह पहला 5G smartphone है। दोनों की स्टार्टिंग प्राइस समान है। इसके अलावा दोनों 5G smartphone समान डिस्प्ले, समान Camera और Battery कैपेसिटी के साथ आते हैं, इसलिए इसमें कोई संदेह नहीं है कि दोनों 5G smartphone के बीच कठिन ऑप्शन है। तो आपको कौन सा सबसे सस्ता 5G smartphone खरीदना चाहिए? तो आइए Xiaomi का Redmi Note 10T 5G और POCO m3 Pro 5G specifications का Comparison करें। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rakesh और आप देख रहे हैं Rakesh Tech. दोनों ही Xiaomi की brand Redmi Note 10T 5G और POCO m3 Pro 5G के बॉक्स में USB type C cable, 22 watt का charger, SIM ejector tool, documentation और गुड क्वालिटी सिलिकॉन केस आते हैं। चार्जर्स दोनों स्मार्टफोन में 18 वाट का सपोर्ट करता है, लेकिन बॉक्स में 22 वाट का चार्जर आता है। दोनों ही smartphone Redmi Note 10T 5G और POCO m3 Pro 5G दो स्टोरेज कॉन्फ़िगरेशन में आते हैं। Redmi Note 10T 5G का इंट्रोडक्टरी ऑफर अब ख़त्म हो चुका है और उसकी प्राइस बढ़ गई है। Redmi Note 10T 5G का four G B RAM plus sixty four G B storage variant की प्राइस thirteen thousand nine hundred ninety nine rupees से बढ़ाकर fourteen thousand four hundred ninety nine rupees कर दी गई है और six G B RAM plus one twenty eight G B storage variant की price fifteen thousand nine hundred ninety nine rupees से बढ़ाकर sixteen thousand four hundred ninety nine rupees कर दी गई है। और POCO m3 Pro 5G four G B RAM plus sixty four G B storage variant की प्राइस thirteen thousand nine hundred ninety nine rupees है, जबकि six G B RAM plus one twenty eight G B storage variant की प्राइस fifteen thousand nine hundred ninety nine rupees रखी गई है। इंटरनल स्टोरेज वन टी बी तक एक्सपांड कर सकते हैं। Redmi Note 10T 5G chromium white, graphite black, metallic blue और मिंट ग्रीन जैसे चार कलर ऑप्शन में अवेलेबल है, जबकि POCO m3 Pro 5G power black, cool blue और पोको येलो ऐसे तीन कलर ऑप्शन में अवेलेबल है। दोनों ही 5G smartphone के लुक काफ़ी अच्छे हैं। दोनों ही smartphone Redmi Note 10T 5G और POCO m3 Pro 5G का थिकनेस 8.92 mm और वेट 190 ग्राम है, जो एक समान है। दोनों ही 5G smartphone का डिज़ाइन पॉलीकार्बोनेट प्लास्टिक बैग के साथ आता है, तो स्क्रैचेस होने की संभावना रहेगी, तो आप केस लगाकर यूज़ करेंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। दोनों ही smartphone Redmi Note 10T 5G और POCO m3 Pro 5G के पोर्ट्स एंड बटन्स में नीचे की तरफ microphone USB type C port और स्पीकर ग्रिल, ऊपर की तरफ आयर ब्लास्टर और 3.5 mm ऑडियो जैक आते हैं। लेफ्ट हैंड साइड में सिम कार्ड ट्रे और राइट साइड में वॉल्यूम कंट्रोल और पावर ऑन ऑफ बटन के साथ ही साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर आता है। दोनों ही 5G smartphones में सिम कार्ड ट्रे हाइब्रिड है, मतलब कि दो सिम कार्ड यूज़ कर पाओगे या फिर एक सिम कार्ड और SD memory card install कर पाओगे। दोनों ही smartphone Redmi Note 10T 5G और POCO m3 Pro 5G में 6.5 इंच का full HD plus IPS LCD screen, 90 hertz adaptive sync fast refresh rate, पतले बेजल्स और two four double zero into one zero eight zero resolution के साथ वाला बढ़िया डिस्प्ले आता है, जिसमें Corning Gorilla Glass V three की प्रोटेक्शन मिलती है और पंच होल डिस्प्ले में 8 मेगापिक्सल का सेल्फी Camera रखा गया है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करें दोस्तों। दोनों ही 5G smartphones Redmi Note 10T 5G और POCO m3 Pro 5G में एक जैसा रेयर Camera सेटअप है। दोनों डिवाइस में 48 मेगापिक्सल का प्राइमरी Camera, 2 मेगापिक्सल का मैक्रो लेंस और 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर दिया गया है। यह देखते हुए कि दोनों ही स्मार्टफोन्स में एक जैसे Camera सेंसर हैं, तो आप उम्मीद कर सकते हैं कि इमेज क्वालिटी भी एक जैसी ही होगी। जब फोटोग्राफी की बात आती है तो हार्डवेयर के अलावा सॉफ्टवेयर भी एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। दोनों smartphone A F face detection, artificial intelligence, auto flash, auto focus, bokeh effect, continuous shooting, electronic image stabilization, exposure compensation, face detection, geo tagging, H D R mode, I S O control, I S O cell plus, time lapse, touch to focus, white balance, presets जैसे Camera फीचर्स को सपोर्ट करते हैं। और दोनों ही 5G smartphone 8 megapixel का फ्रंट Camera सेल्फी के लिए प्रदान करते हैं, जिसमें A I scene detection, portrait, auto H D R, time burst, A I beauty mode, A I watermark, movie frame, palm shutter जैसे फीचर्स शामिल है। दोनों ही smartphone Redmi Note 10T 5G और POCO m3 Pro 5G में एक ही processor MediaTek Dimensity 700 octa core processor 7 N M based 2.2 gigahertz से संचालित है, जिसे माली जी फिफ्टी सेवन के साथ इंटीग्रेट किया गया है। RAM type L P D D R four X दिया गया है और स्टोरेज टाइप UFS 2.2 दिया गया है, जिसमें रीड और राइट की स्पीड अच्छी मिलेगी। दोनों ही 5G smartphones के प्रोसेसर इस प्राइस पॉइंट पर सिमिलर और दमदार है, जो सिमिलर और बढ़िया मीडियम टू हाई सेटिंग्स में गेमिंग एक्सपीरियंस प्रदान करते हैं। दोनों ही 5G smartphones के अंततः स्कोर 2.9 लाख के आसपास रहते हैं। दोनों ही 5G smartphones 7 N M based आते हैं तो Battery एफिशिएंसी अच्छे से संभालते हैं और Battery को एफिशिएंट बनाता है। दोनों ही 5G smartphones का ऑपरेटिंग सिस्टम एंड्रॉयड 11 पर आधारित रहेगा, जो MIUI 12 के साथ चलेगा, जिसमें थोड़ा ब्लॉटवेयर आपको मिलेगा जिसे आप अनइंस्टॉल कर पाओगे। MIUI 12 का आपको थोड़ा हैवी एक्सपीरियंस मिल सकता है। Redmi Note 10T 5G में 5G SA band में N one, N three, N forty, N seventy seven, N seventy eight 5G band आते हैं, जबकि NSA में N78 5G band मिलते हैं, जबकि POCO m3 Pro 5G में 5G NSA में N1, N3, N40, N77, N78 5G band आते हैं और ऐसे N78 5G band मिलता है। कनेक्टिविटी में दोनों 5G smartphones Redmi Note 10T 5G और POCO m3 Pro 5G में dual SIM 5G, dual band WiFi, AC, Bluetooth 5.1, BDU, GLONASS, GPS, AGPS, USB type C port और 3.5 mm ऑडियो जैक के साथ आते हैं। दोनों 5G smartphones में साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर और फेस अनलॉक फास्ट काम करते हैं। सेंसर में दोनों 5G smartphones में proximity sensor, ambient light sensor, accelerometer, electronic compass, gyroscope और आयर ब्लास्टर मिलते हैं। आयर ब्लास्टर बेहतर फीचर है जो आपको इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस, एसी, टीवी को आसानी से एम आई ऐप के द्वारा रिमोट कंट्रोल कर सकते हैं। दोनों ही 5G smartphones Redmi Note 10T 5G और POCO m3 Pro 5G में 5000 mAh की मैसिव Battery मिलती है, 18 वॉट के चार्जिंग का सपोर्ट मिलता है, तो दोनों ही फ़ोन्स समान Battery लाइफ प्रदान करेंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं कि Redmi Note 10T 5G और POCO m3 Pro 5G के बीच बहुत ही करीबी कंपटीशन है। दोनों स्मार्टफोन्स आपको समान डिस्प्ले, समान Camera, समान प्रोसेसर, समान Battery कैपेसिटी और समान 5G band प्रदान करते हैं। लेकिन Redmi Note 10T 5G का इंट्रोडक्टरी ऑफर ख़त्म हो चुका है, तो इसका price POCO m3 Pro 5G के दोनों variant four G B RAM plus sixty four G B और six G B RAM plus one twenty eight G B variant के से पाँच सौ रुपीज़ ज़्यादा है। तो समान स्पेसिफिकेशन के साथ दोनों 5G smartphone में से अगर आपकी प्रायोरिटी 5G और अच्छा डिज़ाइन और अच्छा प्रोसेसर है तो ही सबसे सस्ता 5G smartphones POCO m3 Pro 5G आप खरीद सकते हैं। और अगर आपको Redmi Note 10T 5G का डिज़ाइन पसंद है और 500 रुपीज़ ज़्यादा है दे सकते हैं, तो समान स्पेसिफिकेशन के साथ आप Redmi Note 10T 5G खरीद सकते हैं। और अगर आपकी प्रायोरिटी 5G नहीं है तो अभी 5G phone खरीदना सबसे अच्छा विचार नहीं है। इस पर विचार करते हुए उचित रोल आउट में एक डेढ़ साल लगेंगे और तब तक 5G के लिए बेहतर चिप्स वाले मोबाइल सस्ते में उपलब्ध होंगे। अगर आप 5G का विचार नहीं करके स्मार्टफोन को खरीदना सोचेंगे तो इस प्राइस रेंज में काफ़ी सारे स्मार्टफोन्स Xiaomi के ही और दूसरे ब्रांड के ऑप्शन मिलेंगे जो बेहतर फीचर्स प्रदान करेंगे। और 5G ही फ़ोन ख़रीदना है तो POCO m3 Pro 5G ही फ़िलहाल सबसे सस्ता 5G smartphone है जो 13,999 रुपीज़ की रेंज में अवेलेबल है। Thank you दोस्तों, वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका शुक्रिया। आपकी क्या राय है दोस्तों, कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करें। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन दबा के ऑल कीजिए ताकि ऐसे ही इंफॉर्मेशन से भरी बेहतरीन वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचती रहे। लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है, तो जल्दी से लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए। स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें, मज़े में रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।